TARGET WITH ALOK के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी सम्मानित छात्र छात्राओं का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। हम लोग अपनी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए, यानी जो हमारा review officer and assistant review officer, समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी की जो बैच है, उस बैच को लेकर के हम लोग आपके सामने लगातार आ रहे हैं। कोई न कोई हमारी संस्था के मर्मज्ञ विद्वान, मूर्धन्य विद्वान आपके समक्ष प्रस्तुत होते हैं और अपने विषय को लेकर के उसके बारे में बात करते हैं। उसी कड़ी में जो मेरा एक नैतिक और बड़ा दायित्व है, जिस सेगमेंट को लेकर के हिंदी में, तो उसको लेकर के हम भी आपके सामने हाजिर हो रहे हैं। मैंने ये चर्चा किया था कि इसके पहले थोड़ी सी मैं, हालाँकि आप लोग सूचना जानते होंगे, लेकिन फिर भी अपने कार्यों का निर्वहन करते हुए ये हमारा WhatsApp नंबर है। इस नंबर पर अपने WhatsApp नंबर से Entry RO ARO लिख करके आप सेंड करेंगे तो हमारी जो टेक्निकल टीम है वह आपसे संपर्क करके एडमिशन की पूरी प्रोसेस आपको बता देगी। अन्यथा स्क्रॉल में जो नंबर चल रहे हैं, इन नंबरों पर आप क्या करेंगे, संपर्क कर सकते हैं, या आप जो है, चलिए जो स्क्रोलिंग नंबर है उसी पर बात कर लीजिए, यानी इस पर जो है आप बात कर सकते हैं, यानी इस नंबर पर आप क्या करेंगे, बात कर सकते हैं। 10 बजे से लेकर के 7 बजे के बीच में आप इन नंबरों पर कॉल आप कर सकते हैं, तो प्रॉपर आपको उत्तर दिया जाएगा। इसलिए बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो लिखते हैं कि क्या है, कैसे है, तमाम उनके जो प्रश्न रहते हैं, उस प्रश्न का सबसे अच्छा माध्यम ये है कि बेटा आप इन नंबरों पर कॉल लगाइए और पूरी डिटेल जानकारी ले लीजिए। वो हम लोगों को शोभा नहीं देता है कि पूरी यह डिटेल जानकारी इस प्रकार से बात करें, क्योंकि हम अपने टॉपिक को लेकर के आते हैं और उसमें जो जनरल इंफॉर्मेशन होता है वो हम लोग आपको बता देते हैं कि इस नंबर पर आप WhatsApp करिए, इस नंबर पर आप कॉल कर लीजिए। बाकी डिटेल इंफॉर्मेशन, पूरी इंफॉर्मेशन जितनी क्या फी स्ट्रक्चर है या आपको कौन-कौन लोग पढ़ाएँगे, हालाँकि हम लोग पब्लिकली होते हैं और सभी लोग आप जानते हैं हर सब्जेक्ट के जो शिक्षक हैं, जो मूर्धन्य विद्वान हैं, वह आते हैं और अपनी बात रखते हैं।
आइए चलिए, हम बात करते थे, हम बात कर रहे हैं कि जो टॉपिक है, एक टॉपिक है वर्तनी शुद्धिकरण। तो वर्तनियों को लेकर के आपके सामने, आपके जेहन में आए दिन समस्या होती रहती है। तो अभी हम जो है आपको मात्रात्मक त्रुटियों पर हम बात कर रहे हैं। मैंने ये कहा था कि जो त्रुटि है वो मात्रा के आधार पर हो रही है। तो मात्रा के आधार पर त्रुटि कौन-कौन सी हो रही है, कैसे हो रही है, तो मात्रा के आधार पर, यानी मात्रात्मक त्रुटि। मात्रा मैंने आपको इसके पहले की वीडियो में बताया है कि मात्रा किसे कहते हैं, इसके बारे में हमने पहले वीडियो में आपसे जिक्र किया है। और इसमें भी मैंने आपको इन मात्राओं में से बताया था, चार मात्रा को आपको विशेष ध्यान देना है, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ और बड़ा ऊ। इन चार पर तो आपको विशेष ध्यान देना है कि छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, छोटा ऊ की मात्रा और बड़ा ऊ की मात्रा, ये चार मात्रा पर ही आपको, अगर ये चार मात्रा वाले शब्द आपको इस पर प्रैक्टिस कर ले गए तो निश्चित तौर पर आप जो है आगे लीड ले लेंगे। तो आपको करना क्या है, देखिए practice makes a perfect man. हमेशा अभ्यास से आप पूर्णता की तरफ बढ़ते हैं। बिन अभ्यास से विषम विद्या, बिन अभ्यास यानी बिना अभ्यास के विद्या जो है वो विषय के समान हो जाती है, यानी आती नहीं है, सरस नहीं रहती है, बल्कि दुरूह हो जाती है, कठिन हो जाती है। इसलिए विद्या को हमेशा अगर आपको अर्जित करना है तो हमेशा सतत अभ्यास की आवश्यकता है। तो जो शब्द होते हैं और वो भी मात्रात्मक शब्द, छोटी ई छोटा ऊ, बड़ी ई बड़ा ऊ के शब्द, तो आपको लगातार प्रैक्टिस करना है। अगर ऐसा आप कर ले जाते हैं तो निश्चित तौर पर आपको फायदा मिलेगा। अच्छा, करना क्या है आपको? आपको नहीं अगर मन करता है तो उन शब्दों को दो चार दस बीस शब्दों को तो आप यूं ही कहानी बना लीजिए और उसको लिखने का प्रयास करिए, कहानी रूप में लिखिए। जैसे मान लीजिए आप लिख सकते हैं, ऐसा लिख दीजिए कहानी, अगर नहीं आता है आपको तो आप ये लिख सकते हैं, शब्द की मैं बात कर रहा हूं, मान लीजिए मैं अभी थोड़ा सा उसके बाद उसकी ओवरऑल मैं बताऊँगा कि इसको कैसे प्रैक्टिस हम करें, इसको लेकर के अभी लास्ट में मैं बताता हूँ, इसके बाद बताता हूँ। पहले थोड़ा सा इन मात्रात्मक त्रुटियों में हम छोटी ई की त्रुटि और बड़ी ई की त्रुटि इस पर बात कर रहे हैं, ठीक है। ये छोटी ई और ये बड़ी ई की हम बात कर रहे हैं। इस पर हम बात करें तो आप ये देखेंगे कि जो इस प्रकार से बातें हो रही हैं तो कुछ शब्दों को आप देख लीजिए और इन शब्दों को आप, हालाँकि मैं बाइफर्केट करके आपसे पुनः और भी डिटेल में हम बात करेंगे, अभी जहाँ जितना संभव हो रहा है उतनी आपसे हम चर्चा कर रहे हैं। जैसे एक शब्द बड़ा आता है, कालिदास आता है। शब्द जो है ये बहुत बार ये शब्द आता है और हमेशा आप इस शब्द को लेकर के कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। ये वर्णगत जब ओवरऑल, अभी मैं मात्रात्मक त्रुटि वर्णगत त्रुटि पर बात नहीं कर रहा हूँ, ना ही वर्णगत त्रुटि मैं बताया हूँ आपको। वर्णगत जब त्रुटि बताऊँगा और वर्णगत त्रुटि का जब मैं वर्गीकरण करूँगा तो वहाँ जब वर्णगत त्रुटि आप समझेंगे और मात्रात्मक त्रुटि समझ लेंगे, इन सब, इन शब्द को आप जान लेंगे और वर्णगत त्रुटि को आप जान लेंगे, तो आपके सारे जो भी गलती के आयाम हैं वो गलती के आयाम समाप्त हो जाएँगे। लेकिन पूरा एनालिसिस करके आपको पढ़ना पड़ेगा, यूँ ही नहीं, ऐसे ही नहीं, थोड़ा सा अपनी विचार करना पड़ेगा, क्योंकि ये आज की तो बात है नहीं कि आज की गलती है और एक मिनट में सुधर जाएगी। ये आपके इतने वर्षों की गलती है, ये 20-25 वर्षों की गलतियाँ हैं, तो आप ये बटन दबा करके सही नहीं कर सकते हैं, थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो प्रैक्टिस में अभी हम आपको बताएँगे कि प्रैक्टिस भी कैसे करिए। जैसे कालिदास और कालिदास, पहली चीज हम प्रोनाउंसिएशन जब करते हैं ना तो अपने अकॉर्डिंग करते हैं, जो उच्चारण करते हैं वो अपने अकॉर्डिंग। हम बोलते हैं कालिदास, तो कालिदास बोलेंगे तो कालिदास लिखेंगे। जब भी अगर बात आती है कालिदास की आती है तो आप हमेशा कालिदास अगर बोलेंगे तब तो ठीक है, तो ये है क्या? कालिदास है। ये छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा को लेकर के यहाँ पर आपको प्रायः कंफ्यूजन होता है। तो कालिदास में क्या है, ये छोटी ई की मात्रा लगा है, न कि बड़ी ई की मात्रा क्या हो जाते हैं, ये गलत हो जाते हैं। तो जब भी भी आप लिखेंगे, ये शब्द लिखेंगे तो आप कालिदास लिखेंगे, कालिदास नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो अब कालिदास हो गए, तो कालिदास जब भी आप लिखेंगे तो आप क्या लिखेंगे, कालिदास। अब वो कुछ भी शब्द बना करके देखें, वर्णगत त्रुटि अभी नहीं बताए हैं, जब बता लेंगे तभी वर्णगत त्रुटि में भी इसकी हम बात करेंगे आपको कि कैसे यहाँ पर श और श श के अंतर को जब हम बताएँगे तो उस पर भी हम बात करेंगे कि इसमें हम कैसे बाइफर्केट कर लेते हैं और कैसे करेंगे। तो <clears throat> यहाँ पर जो है ये शब्द आपके अब दो चार बार ऐसे ही कालिदास अगर लिख देते हैं, बोल देते हैं तो आपके समस्या समाप्त हो जाते हैं। एक शब्द होता है गरिष्ठ शब्द होता है। अच्छा आप देखिए शब्द क्या होते हैं, एक शब्द क्या गरिष्ठ शब्द है, ठीक है, गरिष्ठ। और शब्द क्या होता है, गरिष्ठ शब्द होता है। ये दो प्रकार के आपको शब्द मिलते हैं, गरिष्ठ और गरिष्ठ। यहाँ पर भी देखिए हो सकता है कि आपको गरिष्ठ ऐसे भी लिखा जा सकता है और गरिष्ठ ऐसे भी लिखा जा सकता है। देखिए यहाँ वर्णगत और मात्रात्मक त्रुटि दोनों की बात हो, दोनों आ गए हैं। यहाँ पर पहली चीज, आप गौरीश, गौरीष्ठ नहीं बोल रहे हैं, गरिष्ठ बोल रहे हैं। अब गरिष्ठ है, ठ है, क्या है, बस इसको आपको जानना है। ये तो आपको ऑलरेडी क्या हो गया, गरिष्ठ नहीं है, ये रिष्ठ है। कभी-कभी अगर आपको आता है तो आप प्रोनाउंसिएशन ये तोड़ करके भी समझ सकते हैं। तो गरिष्ठ भी नहीं होता है बल्कि गरिष्ठ होता है। हमेशा ये ठ आते हैं, ट नहीं होता है, ठीक है। आप इसको जान लीजिए, बहुत सारे विद्यार्थी हमेशा गरिष्ठ करते हैं, कहते हैं गरिष्ठ भोजन है। नहीं नहीं, गरिष्ठ नहीं है ये शब्द, ये क्या है, गरिष्ठ है। जैसे वरिष्ठ होता है, ये नहीं है आपको कनिष्ठ होता है तो कनिष्ठ नहीं होता है, कनिष्ठ होता है। शब्द क्या है, कनिष्ठ होता है।
इसमें ट नहीं होता है, कनिष्ठ नहीं होता है, ये कनिष्ठ होता है। तो प्रायः 99% केसेस आप ये देखेंगे हमेशा ठ ही सही होगा, ट नहीं होगा, इस प्रकार से। जैसे अगर शब्द, शब्द लिखा गया ज्येष्ठ लिखा गया, ज्येष्ठ, तो ज्येष्ठ भ्राता, ज्येष्ठ भ्राता। अब ये नहीं है कि आप ये कहेंगे ज्येष्ठ भ्राता, ज्येष्ठ शब्द ही क्या हो जाते हैं, गलत हो जाते हैं। तो आपको करना क्या है कि जहाँ पर ये ट और ठ का मामला इस प्रकार से आधा सौ यानी मूर्धन्य सौ वर्णगत में आएँगे तो हम बात मैं बार बार ये कह रहा हूँ, ठ के पहले आप प्रायः छोटी ई की मात्रा यानी श इस प्रकार से अगर आता है, इसको डिटेल में हम बाद में बात करेंगे, मैं जो समझाना चाह रहा हूँ वो अभी उधर की बात मैं नहीं जाना चाह रहा हूँ, अभी केवल मैं छोटी ई पर आपको बात कर रहा हूँ। तो कनिष्ठ शब्द क्या है आपके सही है, कनिष्ठ नहीं होता है। गरिष्ठ ठ, ज्येष्ठ ये आपके शब्द सही होते हैं। आपको घनिष्ठ, घनिष्ठ शब्द नहीं, बड़े हमारे उनसे बड़े घनिष्ठ व्यवहार हैं, तो घनिष्ठ व्यवहार नहीं, घनिष्ठ व्यवहार है, यानी ठ होता है। तो जब भी इस प्रकार से आप आएँगे तो ट को नौ सही करके आप ठ को सही करेंगे। गरिष्ठ हुआ, ज्येष्ठ हुआ और कनिष्ठ हुआ, आप ऐसे भी आप कोई शब्द अगर मिलता है इस प्रकार से आप कर ले जाएँगे, तो ये आपके क्या हो जाते हैं, ये सही हो जाते हैं। तो ऐसे शब्दों पर भी आपको ध्यान देना है और ऐसे शब्दों पर जब ध्यान दे देंगे तो निश्चित तौर पे आपको बस कुछ भी करना है नहीं जी, दो एक बार पाँच बार इसको प्रैक्टिस करिए, देखिए अपने आप लिख, लेखन पद्धति में आपसे शामिल हो जाएँगे। अच्छा, अब मान लीजिए कि हमने शब्द कोई शब्द लिया जिसमें जैसे एक शब्द है निरीह शब्द है, निरीह, तो निरीह हो गया, निरीह हो गया, नीरीह हो गया, ऐसे ही लिखा रहेगा जी। तो पहले आप बोल क्या रहे हैं? निरीह बोल रहे हैं। तो रीह तो बोल रहे हैं, अब रीह नहीं बोल रहे हैं, निरीह नहीं बोल रहे हैं, अब निरीह बोल रहे हैं। तो नी नी पर आप नीरीह नहीं बोल रहे हैं, आप ये नहीं बोल रहे हैं। नी जो बड़ा ई होता है ना, उसका प्रोनाउंसिएशन छोटा ई से दो गुना होता है, समय लगता है। छोटी ई और बड़ी ई में अंतर वो होता है कि छोटी ई में जितना समय लगेगा उसके दो गुना समय बड़ी ई में लगता है, क्योंकि ई और ई मिलकर के बड़ी ई का निर्माण करते हैं। तो एक ई बोलने में जितना भी समय लगेगा तो दो ई बोलने में इसका दो गुना समय लगेगा, इसलिए तो ये बड़ी ई है। तो रीह शब्द है, लेकिन नीरीह शब्द नहीं है, निरीह है। तो नी को आप क्या बोल रहे हैं? थोड़ा सा इस नी की अपेक्षा तेजी से बोल रहे हैं। और रीह शब्द है तो निरीह शब्द हो गया, निरीह नहीं हुआ बल्कि निरीह बोलते हैं। और ये निरीह लिखा कैसे जाएगा? पहले छोटी ई की मात्रा, फिर र पर बड़ी ई की मात्रा, फिर ह हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा? निरीह हो जाएगा। कहते हैं ये निरीह प्राणी है, इसकी दशा बहुत ही निरीह है, खराब है, तो निरीह है। तो ये शब्द भी आपसे पूछे जा सकते हैं। <coughs> एक शब्द है दीपिका शब्द है, दीपिका, ठीक है, बड़ा ही आपने नाम दीपिका ऐसा ये लिख सकते हैं। बी में ऐसा भी लिखा जा सकता है, लिखा जा सकता है कि नहीं, और ऐसा भी लिखा जा सकता है। आपको जो इच्छा करे वो लिख लीजिए, इसमें हमारी तरफ से कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन आपको लिखना कैसे है ये सही तो जानना ही पड़ेगा। तो शब्द क्या है? दीपिका है। अब ये बताइए, आप दीपिका बोल रहे हैं, दीपिका कि दीपिका कि दीपिका, बोलते क्या है, प्रोनाउंसिएशन क्या करते हैं? तो कहते हैं ये दीपिका है। तो दी आप देखिए प्रोनाउंसिएशन थोड़ी सी देरी तर ज़्यादा समय तक कर रहे। दीपिका, पिका जो है ये तेज कर रहे हैं। तो यानी आपकी दीपिका कैसे लिखा जाएगा? प्रायः मैंने कहा 90 परसेंट केसेज आपके प्रोनाउंसिएशन पर होते हैं और प्रायः आप 90 परसेंट गलत सही उच्चारण करते हैं। 10 परसेंट आप गलतियाँ करते हैं किसी किसी पर तो आप ये समझते हैं कि बस ये गड़बड़ हो गया। उसी को सब सुधार करते हैं, कहते हैं हमको लगता है हम सभी ऐसे बोलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आप अगर अपनी लिस्ट बनाएँगे और हमेशा इस हाथ की प्रैक्टिस करवाइए, मस्तिष्क की नहीं, हाथ की, क्योंकि जब ये हाथ की प्रैक्टिस हो जाएगी तो ये दिल अगर आपका कहता है ना, या दिमाग कहता है, दिल और दिमाग किसी की मत सुनिए, दोनों के, केवल हाथ की सुनिए। आप कोई शब्द इतनी बार प्रैक्टिस कर दीजिए, अगर आप आँख मूंद करके आपने दीपिका ऐसे लिखा है, ठीक है, तो इसमें कभी भी दिमाग का काम ही नहीं है, क्योंकि ये हाथ की प्रैक्टिस आपने किया, हैंड प्रैक्टिस है। तो हैंड प्रैक्टिस जब हो गया, ये है गया, हाथ का अभ्यास हो गया, तो ये अपने आप लिख देगा और जो सही रहेगा, जो आप प्रैक्टिस किए रहेंगे वही लिखेगा। जब भी आप दिमाग लगाएँगे तुरंत जो है यह इधर अब कहेगा नहीं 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 दीपिका होता है, नहीं दीपिका होता है, ऐसा आप लगेंगे। और ये जो हाथ एक सरसरी निगाह में, इसीलिए क्वेश्चंस जब भी आप एग्ज़ाम में बैठिए तो क्वेश्चंस के विकल्पों को मत देखिए पहले, वर्तनी शुद्धिकरण में खास करके मैं बता रहा हूँ। आप जब भी देखिए कोई अगर दिया गया उसको तुरंत लिख दीजिए, और जो लिखेंगे बिना सोच के लिखेंगे वह सही लिख देगा, और जो सही लिख देगा उसी से मिलान कर दीजिए, देखिएगा 99% आपके क्वेश्चन सही हो जाते हैं। यह फैक्ट बात है, ये कोई गलत बात नहीं है। इसलिए मैं कहा कि हमेशा आप इसको देखिए और इसको प्रैक्टिस करिए हाथ का। इस हाथ की इतनी प्रैक्टिस होती है ना कि ये हाथ, अगर इस हाथ को कहा जाए कि भाई कोई भोजन अगर लो और इसको जो है आँख में पहुँचा दो, चाहे घोर अंधेरा हो, ये हाँ आँख में नहीं पहुंचाएगा। ये जब भी जाएगा तो मुख में ही ले जाएगा, जब भी जाएगा नाक में नहीं ले जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका अब ये आपके माइंड पर नहीं है, इस हाथ की प्रैक्टिस है, कुछ भी पाया खट दे यहाँ ले गया, इसमें माइंड नहीं लग रहा है, क्योंकि हाथ की इतनी प्रैक्टिस हो चुकी है यहाँ से यहाँ के बीच में। अब माइंड अगर लगेगा तब ये कहेगा ये नाक में, ये नाक में ले जाओ, ये आँख में ले जाओ, ये माइंड लगा रहे हैं, अपने आप ही नहीं जा रहा है। और जब भी माइंड नहीं लगेगा, आपका दिल नहीं करेगा, तुरंत ये मुख में ही जाएगा। क्यों? क्योंकि इसी पर इसका प्रैक्टिस हुआ है। तो हमेशा आप शब्द को हाथ से प्रैक्टिस कर डालिए, और अगर प्रैक्टिस कर डालते हैं तो निश्चित तौर पर आपकी कभी वर्तनी मिस्टेक नहीं होगा जो पूछा जाएगा। और बाकी हम तो है ही आपको बताने के लिए कि बीच-बीच में ऐसे भी हम, अ, अभी तो बहुत सारी बातें आपको बतानी है, ये तो <coughs> पॉइंट में थोड़े-थोड़े मैं आपसे बात कर रहा हूं। जैसे शब्द, एक शब्द आता है सूची पत्र आता है, आप नाम सुने होंगे, तो सूची पत्र नाम सुने होंगे। अब ये बताइए, जब सूची पत्र और सूची पत्र, ठीक है, यही तो लिखा जा सकता है भाई, सूची <coughs> सूची पत्र जैसे भी लिखिए, आप क्या बोलते हैं? आप सूची पत्र बोलते हैं, अमूमन भी ऐसा आप बोलते हैं सूची पत्र, तो बोल भी रहे हैं सूची पत्र बोल भी रहे हैं। तो सूची पत्र पहली चीज आप शू बोल रहे हैं, सूची बोल रहे हैं, सूची नहीं बोल रहे हैं, सूची पत्र बोल रहे हैं। सूची अगर लिखेंगे तब तो छोटी की मात्रा हो जाएगा। सूची पत्र वो भी नियम है, मैं बताऊँगा कैसे ऐसा होता है, कैसे छोटा ऊ या छोटा ई कैसे बड़ी ई परिवर्तित हो जाते हैं, हम क्यों ऐसा लिखते हैं, ऐसा मैं आपको बताऊँगा कि आप क्यों जो है नदी ऐसे लिखते हैं और नदियाँ क्यों ऐसे लिख देते हैं, ऐसा लिखते हैं। अगर आप टोपी ऐसे लिखते हैं, मान लीजिए आप टोपी ऐसे लिखते हैं तो पुनः टोपियाँ ऐसे क्यों मात्रा इसकी छोटी कर देते हैं, ठीक है। नारी ऐसे लिखते हैं तो नारियाँ क्यों ऐसे लिख देते हैं, इसको भी हम बताएँगे।
ये कॉन्सेप्ट बेस है तो ये कैसे छोटी ई, बड़ी ई छोटी में परिवर्तित होता है या छोटी ई बड़ी में परिवर्तित कैसे हो जाता है, इस पर भी हम आपसे बात करेंगे इसको। तो ऐसे यहाँ पर भी सूची और सूची पत्र में भी ऐसा ही होता है, कुछ नियम के अकॉर्डिंग ऐसा होता, बदलता है, उस पर बात किया जाएगा। तो यहाँ पर सूची पत्र होता है तो सूची पत्र हो गया, पत्र तो लिखना जानते हैं, बस सूची में है तो सूची पत्र यहाँ जो भी होता है, ऐसे ही अब आप कुछ भी मत करिएगा, सूची पत्र सूची पत्र आप ऐसे ही प्रैक्टिस करिएगा हाथ से, निश्चित तौर पर देखिएगा आपके काम बन जाएँगे। ठीक है? अगर मान लीजिए कि शब्द लिखते हैं, एक शब्द आता है श्रीमती आता है। अच्छा सिफत बात यह है कि आप <coughs> कभी-कभी तो मैं देखता हूँ कोई कोई बच्चा ना कि ओवर स्मार्ट में गलत कर देता है, वो कहता है नहीं नहीं श्रीमती होगा, जबकि आप बोल रहे हैं श्रीमती, आप बोल रहे हैं, आप कहते हैं श्रीमती जी, अरे श्रीमती मेरी जान छोड़ दीजिए, ऐसा बोलते हैं। तो श्रीमती आप बोलते भी हैं, और तो श्रीमती जब आप लिखने, कभी-कभी आप शब्द पर लिखते समय विचार नहीं करते हैं, तो जब एक बार दो बार विचार कर लेंगे ना तो आपको वो शब्द समझ में आ जाएगा। बहुत ऐसे शब्दावलियाँ हैं, बहुत ऐसे शब्द हैं, उन शब्दों पर हम आपसे, अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है, बहुत सारे शब्दावलियाँ हैं, उस पर हम बात आपसे करने वाले हैं। एक शब्द होता है अस्थाई शब्द होता है, अस्थाई, ठीक है, अस्थाई शब्द होता है, और एक शब्द होता है अस्थाई। अब ये पूछा जाए भाई कौन सा सही है, तो आप तो ये कहेंगे कि अब कौन सा सही हम बताएँ सर, दोनों लिखा जाता है। देखिए सही आपके ये हैं अस्थाई, यह अस्थाई आपके गलत है। आप जो है आई ऐसे भी लिखते हैं और आई ऐसे भी लिखते हैं।
ठीक है? गई ऐसे भी लिखते हैं और गई ऐसे भी लिखते हैं। नई ऐसे भी लिखते हैं और नई ऐसे भी लिखते हैं। तो क्या माना जाए कि कौन सा सही है? देखिए, इसके, इस पर हम आपसे आज चर्चा नहीं करेंगे, किसी अन्य दिन हम इस पर चर्चा करते हैं। क्योंकि इस पर थोड़ा सा डिटेल चर्चा हम करेंगे, तभी जाकर के ये बातें क्लियर होंगी कि कौन सा सही माना जाए या कौन सा लिखा जाए। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी लिख देते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी लिखते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी लिखते हैं। तो लिखा कैसे जाए, ये वर्तनी शुद्धिकरण का पार्ट है, ये पार्ट है और इस पार्ट को भी जानना चाहिए। तो अलग से इस पर हम आपसे बात करेंगे कि हम लिखते कैसे हैं, तब जाकर के ये बातें आप गलती नहीं करेंगे। यहाँ पर ये जान लीजिए, उसी में अस्थाई कैसे लिखा जाता है, इस प्रकार से लिखा जाता है, न कि इस प्रकार से ये आपके गलत हो जाते हैं। अब मान लीजिए कि शब्द लिखा गया है, शारीरिक शब्द लिखा गया है, ठीक है। शब्द क्या है? शारीरिक, यही तो बोल रहे हैं, शारीरिक ऐसा शब्द बोल रहे हैं। तो शारीरिक शब्द आप लिख रहे हैं और शारीरिक शब्द आप बोल रहे हैं। अब बहुत शारीरिक, आप शारीरिक आप स्वयं बोल करके देखिए शारीरिक। अब ये नहीं आप कभी बोलते हैं शारीरिक, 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 ऐसा नहीं बोलते हैं। ऑप्शन में रहेगा, हो सकता है रहे। छोटी ई की शारीरिक होता है, शारीरिक, ये शब्द आपके पहले रॉ पर बड़ी ई की, पुनः रॉ पर छोटी ई की मात्रा लगेगी, तो ये क्या बन जाएँगे, शारीरिक बन जाएँगे। वैसे आप क्यों शरीर ऐसे ही लिखते हैं ना, शरीर तो ऐसे ही लिखते हैं। अब इसमें जब इक प्रत्यय हम लगाते हैं तो ये क्या हो जाता है, इक प्रत्यय के कारण यह शारीरिक हो जाता है। ऐसा क्यों होता है, आखिर क्या कारण है?
क्या कारण है कि ऐसा हम लिखते हैं? हम इसको भी आपको बताएँगे और आपको इसमें रटने की आवश्यकता नहीं है। जब हम विशेष विशेषण की बात करेंगे, हम वहाँ पर विशेष विशेषण को आपको दो तीन पॉइंटों के अंतर विशेषण, विशेष विशेषण, जब हम विशेष विशेषण को बताएँगे कि जो आपके बड़े कठिन ऐसा लगता है कि आपको विशेष विशेषण कैसे समझ में आएगा, जब इस पार्ट को हम बताएँगे तो वहाँ पर इस चीज़ का हम ज़िक्र करेंगे। क्यों हम ऐसा लिखते हैं, आपको पता हो या ना पता हो, लेकिन आप लिख देंगे। आप क्यों, अगर आप आध्यात्मिक ऐसे ही लिखेंगे, क्यों क्यों आप आध्यात्मिक नहीं लिखेंगे? आध्यात्मिक क्यों नहीं लिखेंगे? आध्यात्मिक क्यों नहीं ऐसा लिखेंगे? और लिखते हैं तो क्यों गलत हो जाता है? क्या कारण है? बहुत मैंने कहा ना कि शब्दावलियों की एक बड़ा ही पूरी वर्तनी शुद्धिकरण की एक बड़ी एक सिस्टमेटिक प्रक्रिया है। केवल कुछ शब्दों पर ही आपको प्रैक्टिस करना है, बाकी कॉन्सेप्ट बेस होते हैं, ये सब बताएँगे ना जब, तो इसमें कोई बातें नहीं रह जाएगी। इसमें तो ऐसे अपने आप समझ जाएँगे, जब वर्तनी शुद्धिकरण नहीं, नहीं शरीर हम ऐसे लिखते हैं तो शारीरिक कभी भी आएगा तो हम ऐसा ही लिखेंगे, हम ऐसा लिख ही नहीं सकते, हम ऐसा लिख ही नहीं सकते हैं, हम शारीरिक ऐसा भी नहीं लिख सकते हैं। अगर लिखेंगे गलत हो जाएगा, ये अपने आप स्वयं से आ जाएगा, ये आप स्वयं बता ले जाएँगे। तो इसलिए आप इसकी निश्चिंतता छोड़ दीजिए कि आपको ये आएगा नहीं, पहले दिमाग से निकाल दीजिए। ये तो आपको सब चुटकी वाला काम है जिसको कहते हैं, और उस हिसाब से देखिए, कहते हैं ना कि दो मिनट में आपको मैं ऐसा बता दूँगा, नहीं नहीं, दो मिनट में आप पूरा विद्वान हो जाएँगे, लेकिन बताएँगे किसमें? हम 40 मिनट में बताएँगे कब? हम दो दो घंटा तीन तीन घंटा बताएँगे, पांच पांच घंटे बताएँगे।
बताने में समय लगता है, लेकिन जब हम समझ जाते हैं तो लिखने में समय नहीं लगता है। समझाने में हमको समय लगता है और जब आप समझ जाते हैं तो पुनः वह लिखने में हमको कुछ चंद सेकंड लिखते, लगते हैं। तो उसका फाउंडेशन पूरा तैयार करने में बाई नियम एक एक बातों को समझाते हुए जब हम आगे चलते हैं तो आपको बातें समझ में आ जाती हैं। ठीक है? तो आप इस प्रकार से इन शब्दों को भी आप क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं और देख सकते हैं। नारी तो जानते हैं, नारी कैसे लिखा जाए भाई? नारी तो ऐसे ही लिखा जाएगा, कोई ऐसा तो होगा नहीं जो नारी को शब्द गलत मानेगा, यानी सही मानेगा इसको, नारी तो गलत, नारी ही होगा। अब आप कोई भी शब्दावली अगर हुई, उन शब्दावलियों पर आप अपनी विचार को रख करके, उन शब्दावलियों को देख करके और आप अपनी बात करिएगा। निश्चित तौर पे देखिए अच्छा कभी-कभी ऐसा होता है, ऐसे शब्दावलियों का मैं तो आपको दूँगा, मैं तो नोट्स दूँगा, नोट जो क्लास में पढ़ाऊँगा उसके अतिरिक्त आपको नोट्स जाएगा और उस पर एक एक करके हमारी बातें होंगी। लेकिन आप उन्हीं को अगर आप स्वयं, मैं पब्लिकली भी बोल रहा हूँ, कभी-कभी बच्चा वो क्लास में कहता है कि सर कहा गया मैं नोट्स दूँगा, और ये बात सही है, नोट्स आपको मिलेगा, लेकिन सबसे बेटर उपाय है उस नोट्स को अपना बनाने के लिए आपको अपना पेन चलाना पड़ेगा बेटा। अपना पेन चलाना, अपने अपना बनाने के लिए अपने कलम का प्रयोग अपने कॉपी पर करना पड़ेगा बेटी, तभी जा करके ये आप कुछ कर सकते हैं। जो भी हमारे छात्र छात्रा हैं, आप लोग करते क्या है ना, जो नोट्स प्राप्त करते हैं बस उसी पर अंडरलाइन करना स्टार्ट कर लेते हैं, और जब उसी पर अंडरलाइन लिख तो नहीं रहे हैं ना, तो जब लिखते हैं तब तब आपकी इसकी क्लिष्टता समझ में आती है। इसलिए क्लास नोट्स के अतिरिक्त जो हम क्लास में पढ़ाते हैं और जो नोट्स भी भेजा जाता है, मैं क्लास में भी बोलता हूं, आप उसको नोट्स करिए, उसको नोट करिए, एक अपना स्वयं का नोट्स बनाइए, हमारे ही शब्दावली है, आपको अलग से कोई किताब पुस्तक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, हमारी ही शब्दावली रहे लेकिन हैंड राइटिंग आपकी रहे, तो निश्चित तौर पे देखिएगा कि आपके काम हो जाते हैं।
और इसको इन जब शब्दावलियों को आपको दिक्कत होती है, इन शब्दावलियों को समझने में, इन शब्दावलियों को आपको जैसे कहते हैं कि सर हम कहाँ प्रयोग करें, तो आप एक सेंटेंस बनाइए, पैराग्राफ बना लीजिए उन शब्दों का। जैसे अभी मान लीजिए जितने भी हम शब्द आपसे चर्चा किए, उन शब्द का क्या करिए, आपको अगर लगता है कि ये हमको नहीं समझ में आ रहा है या जो आपको कठिन लग रहा है कि जो गलतियाँ बार, कठिन का मतलब जो गलतियाँ बार बार करते हैं, उन शब्दावली को एक पेज पर लिखिए और उसी की कहानी एक बना दीजिए। कहानी बना लीजिए। जैसे मान लीजिए कालिदास ने गरिष्ठ भोजन, गरिष्ठ भोजन ऐसा आप लिखिए, मुझे जैसे आप एक उसी को कहानी, कालिदास ने गरिष्ठ भोजन करके आ, कनिष्ठ लोगों के साथ, कनिष्ठ और ज्येष्ठ लोगों के साथ घनिष्ठ बातें करते हुए निरीह प्राणियों की परिस्थिति को समझते हुए एक सूची पत्र तैयार किया, जिसमें शारीरिक रूप से जो अक्षम व्यक्ति हैं या श्रीमती जी लोग हैं, उन नारियों को अलग करके बात करते हैं। ऐसा बना दीजिए ना। आपके सारे जो भी शब्दावली मैंने बोला है उन शब्दावली को देखते हुए अन्य भी शब्दावली आप बात कर लीजिए। तो ऐसे क्या करिए, एक पूरा का पूरा आप एक पैराग्राफ बना दीजिए, दो तीन लाइन का, चार लाइन का, पाँच लाइन का, उसको बार बार लिखिए। अभी जो लिखते न, जो आप लिखने लगेंगे, सेंटेंस में जो बना करके लिखने लगेंगे तो बार बार शब्द आएगा। जब बार बार शब्द आएगा तो आपको क्या है, वो चीजें समझ में आ जाएँगी, वो गलतियाँ नहीं होंगी। बेसिक तौर पर ये कुछ वर्तनी सुधार के नियम होते हैं जो मात्रात्मक सुधार वाले हैं। इसमें देखिए मैंने सिर्फ छोटी ई और बड़ी ई को लिया है, इसी पर आपसे मैंने चर्चा किया है। एक आध शब्द में छोटा उ या बड़ा उ आ जाए वो बात अलग है, तो छोटा उ बड़ा उ का भी चर्चा करेंगे। अभी अन्य सारे शब्द भी छोटी ई बड़ी से हैं, केवल इतना ही नहीं है, उस पर भी हम चर्चा कर लेंगे। तो आपको जब एक सिस्टमेटिक तौर पर हम बताते हैं, सिस्टमेटिक तौर पर आपसे बात करते हैं, तो और आप इसको एक क्रमबद्ध तरीके से आप समझते चलते हैं तो आपके लिए आसान हो जाता है। नहीं तो क्या है ना, ऐसे ही कठिनाई आपके बने रहते हैं और आप हमेशा समस्याग्रस्त रहते हैं, हमेशा गलतियाँ करके चले आते हैं। इसलिए इन गलतियों से बचने के लिए आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और प्रैक्टिस मैंने बताया, प्रैक्टिस मेक्स ए परफेक्ट में।
तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट हमारी जो मुलाकात होगी इसी कड़ी को, हम ये नहीं है कि बस एक टॉपिक ले हैं और छोड़ छोड़ करके पढ़ा रहे हैं, बस इसी कड़ी को अन्य भी बढ़ाएँगे, अन्य पर भी बात करेंगे और उस पर भी देखा जाएगा। तो इसी कड़ी की श्रृंखला को हम नेक्स्ट में जब भी हमारा पब्लिक होगा तो उस पर हम बात करते हैं और उस पर भी अन्य कोई बारीकी होगी, उन बारीकियों को हम समझते हुए आगे बढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं आप लोगों को, ढेर सारा प्यार है, ढेर सारा आशीर्वाद है कि आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त होने के साथ साथ आपके जो स्वर्णिम सपने हैं उन सपनों को आप पूरा करें। आप समीक्षा अधिकारी अथवा सहायक समीक्षा अधिकारी, ईश्वर करें आप समीक्षा अधिकारी बने, सहायक समीक्षा अधिकारी रहने दीजिए। समीक्षा अधिकारी उसी नंबर दो चार दस नंबर से ही आप अच्छे पद पर चले जाते हैं, सचिवालय में चले जाएँगे तो अच्छा होगा। तो इसको आप प्राप्त करें, ऐसी हमारी शुभकामनाएँ हैं, ऐसी हमारी ईश्वर से प्रार्थना है। ठीक है, धन्यवाद, जय हिंद।